Hello everyone, this is Rupesh Mishra and I welcome you all to your channel that is MathVath. आपका आपके चैनल पर स्वागत है। चलिए particular integral की जो सीरीज़ चल रही थी उसे हम लोग आगे कंटिन्यू करते हैं। इससे पहले हम लोगों ने ई पावर ए एक्स का particular integral निकाला है। ई पावर ए एक्स का हम लोग पी आई सीख चुके हैं, ठीक है, साइन ए एक्स का सीख चुके हैं और साइन ए एक्स के साथ साथ कॉस ए एक्स का भी सीख चुके हैं। अगर आप लोगों ने ये सब ये चीज़ें नहीं देखी हैं तो इनके भी डबल डबल केसेस जो होते हैं वो जा कर के आप पिछले वीडियोस में देख सकते हो, और प्लीज़ ज़रूर देखिएगा, तभी आपको ये वीडियो समझ में आएगी, अदरवाइज़ समझ में नहीं आने वाली, क्योंकि मैं रिलेट करूँगा ना उसी से। तो एक मैंने लास्ट में जो साइन ए एक्स और कॉस ए एक्स पे बात की थी, वहाँ से मैं एक क्वेश्चन एक क्वेश्चन कराना चाह रहा हूँ, थोड़ा सा अलग है, तो वो भी आपको क्लियर हो जाए। देखिए देखिए स्टूडेंट्स, अगर ये क्वेश्चन है हमारा और यहाँ पे क्यू की वैल्यू देखिए कितनी ज़्यादा बड़ी है, कोई बात नहीं, बड़ी है तो उसे कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पे पी आई आपको फाइंड आउट करना है, तो पी आई का सिंपल सा फॉर्मूला आप जानते ही हो, P I is equal to one upon F of D, और आपका जो क्यू होता है टोटल का टोटल लिख दिया जाता है, cos x times cos two x plus sine square x, ठीक है। अब करना क्या है, देखिए जैसे इंटीग्रेशन भाई वन अपॉन एफ डी मतलब इंटीग्रेशन होता है, ये अलग अलग दोनों में डिवाइडेड हो जाएगा, मतलब इसमें भी आप लगा सकते हो one upon F of D of F of D of cos x into cos two x plus F one upon F D of sine square x. तो एक बात आपको बहुत ही क्लियरली बता दूं कि आपको P I single single cos a x या सिंगल साइन एक्स का पता है, वो भी पावर वन में, मतलब कॉस एक्स की पावर वन था, साइन एक्स की पावर वन था। यहाँ पर अगर आप ध्यान दें तो यहाँ पे दो चीज़ों का मल्टीप्लिकेशन है, कॉस दो कॉस ए एक्स है, है ना, दो का मल्टीप्लिकेशन है। तो इसको सिंगल में बदलने के लिए बड़ा ही सिंपल सा तरीका है कि आप यहाँ पे टू का मल्टीप्लाई और टू का डिवाइड जैसे करोगे तो two cos A cos B का फॉर्मूला होता है, आप लोगों ने पहले पढ़ा हुआ है ट्रिग्नोमेट्री में, ठीक है। तो यहाँ से तो जैसे इसको आप बदलोगे तो किसमें बदल जाएगा, दो दोनों कॉस में, तो cos A plus B plus cos A minus B, है ना, तो दो अलग अलग हो जाएंगे। यहाँ पे देखिए ये साइन पावर कितना है, साइन पावर यहाँ पर टू है, तो साइन पावर टू का तो भाई आ, हमें particular integral तो single power sine power one x one a x का पता है ना, या cos power one a x का पता है, तो इस पावर टू को मुझे बदलना पड़ेगा पावर वन में, ठीक है। देखिए क्या आ, मैंने क्या कहना चाहा है, और आपको पता है कि इंटीग्रेशन में आ, हम लोगों ने सीखा है इससे पहले कि जब भी पावर टू में हुआ करता था तो उसको हम लोग कॉस टू थीटा वाले फॉर्मूले में चेंज कर लेते थे। तो मैं इन दोनों को चेंज करके दिखाता हूँ आपको और कैसे अप्लाई करना है आप समझ जाओगे। देखिए ठीक है, तो मैं इसे कन्वर्ट करता हूँ टू थीटा वाले फॉर्मूले में। वन अपॉन एफ डी को भी एफ डी ही रखता हूँ, बाद में एफ डी की वैल्यू मैं पुट कर दूँगा। सो यहाँ पे कितना आएगा भाई वन बाई टू, तो ये ठीक ही अच्छी बात है। और यहाँ पे cos A plus B, cos A plus B मतलब cos x plus two x कितना हो जाएगा थ्री एक्स, और plus cos plus cos A minus B तो हो जाएगा अपना A minus B x minus two x करोगे आप तो माइनस एक्स आएगा, और कॉस के अंदर नेगेटिव का कोई फ़र्क नहीं पड़ता, कॉस उसे पॉजिटिव कर देता है, ये तो क्लियर है आपको। अच्छा, यहाँ पर जो आपका साइन पावर टू एक्स है इसको भी कॉस टू थीटा के फॉर्मूले में चेंज करेंगे तो आप ये इसे लिख सकते हो। कॉस टू थीटा का फॉर्मूला क्या होता है, two cos square theta minus one, तो वो कॉस स्क्वायर में होता है, ठीक है, लेकिन हमें साइन वाला चाहिए तो one minus two sine square होता है। अगर आप इसे सॉल्व करोगे तो आएगा one minus cos two x whole upon two. इतना तो आप लोगों को पता ही होगा कि साइन स्क्वायर को अगर हम कॉस टू थीटा वाले फॉर्म में लिखें तो ये लिखेंगे, और अगर यहाँ पे कॉस स्क्वायर आ जाता तो इसे हम तब भी cos two theta, two theta वाले फॉर्मूले में कन्वर्ट कर सकते थे। तो इस टाइप के जितने क्वेश्चन होंगे सारे हो जाएंगे, ठीक है। और यहाँ पे ये जो आप देख रहे हो इस टाइप के क्वेश्चन, भाई इसमें कॉस कॉस एक साथ है, साइन साइन हो सकता है एक साथ आ जाए, तो उसको भी हम लोग डिफरेंट अलग अलग करने वाले फॉर्मूले जानते हैं हम लोग। Sine sine A plus B, sine A minus B, सबको मिक्स करके बनाया जाता है फॉर्मूला, जो आपने ट्रिग्नोमेट्री पढ़ी है इलेवेंथ में, ठीक है। तो इस टाइप के जितने क्वेश्चन होंगे सारे के सारे क्लियर हो जाएंगे। अच्छा, आगे बढ़ते हैं। <clears throat> देखिए अब एक काम करते हैं, अभी भी ये थोड़ा अलग अलग हो सकता है। कैसे अलग हो सकता है? देखिए वन बाई टू अगर आप बाहर करो तो one upon f of D of cos three x, क्योंकि कॉस एक्स की वैल्यू निकालनी होती है ना, plus one upon f of D of cos x. अच्छा, मैं इतना बड़ा सॉल्व कर रहा हूँ, आपके लॉन्ग आंसर में तो आ सकता है, जो आपके मिड टर्म में आता है ऐसा तो आ सकता है एक क्वेश्चन, लेकिन जब ये आप एमसीक्यू वर्जन में बात करोगे तो इतने बड़े क्वेश्चंस नहीं बनेंगे, वो छोटे छोटे क्वेश्चंस बनेंगे जो आप फटाक से सॉल्व कर लो, ठीक है। चलिए देखते हैं। और यहाँ पे भी क्या होगा भाई, वन बाई टू आपने यहाँ पे भी बाहर कर दिया, और आप क्या आप क्या करने वाले हो, one upon f of D of one minus cos two x. थोड़ा राइट हैंड साइड में ये बेस कैंसिल हो जाता है, बेस कैंसिल होना मतलब कि राइट हैंड साइड में जब मैं लिखता हूँ थोड़ा सा यहाँ पे कट जाता है, अगर कटे तो बता दीजिएगा, ठीक है। नेक्स्ट वीडियो पे ध्यान रखूँगा, वैसे ध्यान रख रहा हूँ, अब नहीं कटता है वीडियो में, ठीक है। ये कॉस टू एक्स है, प्लीज़ देख लीजिएगा। अच्छा, तो अब इसे अलग अलग सॉल्व करना है अपने को, चलिए देखते हैं। देखिए एक काम यहाँ पे करते हैं, इन सबका कुछ नेम रख देते हैं। लेट से ये वाला जो हमारा है ये, इसको मैं particular integral पी वन नाम दे देता हूँ, इसको मैं पी टू नाम दे देता हूँ, ठीक है, और इससे मैं पी थ्री नाम दे देता हूँ, ठीक है। तो एक एक करके सॉल्व कर सकते हैं हम, ठीक है। चलिए देखते हैं, वैल्यू रख करके सॉल्व करते हैं। एक मैं करूँगा, एक आप करेंगे, ठीक है, एच डब्ल्यू में, और फिर लास्ट में पी आई जितने भी होंगे सबको लिख करके जोड़ देना है आपको, सिंपल सी बात है, ठीक है। चलिए देखते हैं। देखिए पहला पी वन जो हमने पढ़ा अभी, पी वन उसी से माना पी आई, पहला पी वन है। सो एफ डी क्या था स्टार्टिंग में, स्टार्टिंग में देख करके आप लिख लीजिएगा।
देखिए अब यहाँ पे आप ध्यान से देखो तो ये ए की वैल्यू है थ्री, तो हम लोग इस साइन एक्स और कॉस एक्स के केस में क्या रखते थे, डी स्क्वायर के प्लेस पर माइनस ए स्क्वायर, तो माइनस ए स्क्वायर मतलब माइनस थ्री स्क्वायर, तो यहाँ पर रखूँगा मैं one upon minus three square minus four d plus one, ठीक है, इतना ठीक है। तो अब आप इसे जब सॉल्व करोगे तो सिंपल क्या हो जाएगा, one upon minus three square हो जाएगा माइनस नाइन और ये माइनस एट, एक तरीके से minus eight minus four d हो गया ये आपका, और ऊपर में अभी भी कॉस थ्री एक्स है। तो अगर मैं इसमें से माइनस फोर कॉमन ले लेता तो क्या आता, माइनस फोर कॉमन लेने के बाद one minus one upon four, ये तो बाहर आ गया कॉमन में, और आपका यहाँ पे क्या बनता डी प्लस टू है ना, हाँ, और कॉस थ्री एक्स, इतना तो ठीक है। अब देखिए है तो वही सीन, यानी डी स्क्वायर के प्लेस पर ही हम लोग माइनस ए स्क्वायर रखते थे, तो अगर डी स्क्वायर के प्लेस पर हम माइनस ए स्क्वायर नहीं रख पा रहे हैं, जैसे मैंने यहाँ पे स्टार बना के लिख ले रहा हूँ, ये कौन सा जो प्रोसेस है इसमें डी स्क्वायर के प्लेस पर माइनस ए स्क्वायर, अगर हम लोग ये नहीं रख पा रहे, देखिए डी प्लस टू बन गया नीचे, तो मैंने इसमें थोड़ा स्टार्टिंग में बताया था ए डी प्लस बी करके बताया था। तो आप क्या करो, डी माइनस टू का ऊपर मल्टीप्लाई कर दो, डी माइनस टू का नीचे मल्टीप्लाई कर दो। तो जैसे आप नीचे मल्टीप्लाई करोगे डिनोमिनेटर में तो d square minus two square हो जाएगा, है ना, a square minus b square का फॉर्मूला लग जाएगा, और ऊपर अपना कॉस थ्री एक्स अभी भी बरकरार है, ठीक है, ठीक है। तो अभी भी नीचे देखिए फिर से डी स्क्वायर बन गया, अब फिर से आप डी स्क्वायर के प्लेस पर माइनस ए स्क्वायर पुट कर दो। देखिए तो आप जैसे पुट करोगे तो होगा क्या, दिखा देता हूँ आपको। तो माइनस वन अपॉन फोर था, ठीक है, माइनस वन अपॉन फोर, ऊपर था d plus two, I think d plus two था, माइनस टू था, डी माइनस टू था, और अपॉन में डी स्क्वायर के प्लेस पर आप माइनस थ्री स्क्वायर पुट करने वाले हो, और minus three square minus two square, ठीक है, माइनस टू स्क्वायर, ठीक है, या माइनस टू स्क्वायर क्यों लिख रहे हैं, इसे सीधे सिंपली फोर लिख लीजिए, ठीक है। और यहाँ पे आया था कॉस आपका थ्री एक्स, ठीक, इसको और, और सॉल्व कर लीजिए, और सॉल्व किया जाए क्या होगा भाई, माइनस आपका माइनस माइनस प्लस हो जाएगा तो वन हो गया, और नीचे आप जब सब्ट्रैक्ट करोगे इसे, सब्ट्रैक्ट नहीं ऐड हो जाएगा, nine plus four thirteen, thirteen four ज़ा फिफ्टी टू, और अभी आपका डी माइनस टू बचा हुआ है कॉस थ्री एक्स। अब देखिए ये कॉस थ्री एक्स आएगा, यहाँ पे डिफ्रेंशिएशन होगा और यहाँ पे इसमें टू का मल्टीप्लाई हो जाएगा, ठीक है, लाइन वाइज कर लेते हैं। तो नेक्स्ट लाइन क्या होगी, one upon fifty two और differentiation of cos three x right से आ रहा है भाई, डिफरेंशिएशन होगा, और टू कॉस थ्री एक्स का तो मल्टीप्लाई आप देख ही रहे हो जाएगा। फिर आप क्या लिखने वाले हो, वन अपॉन फिफ्टी टू, आपने डिफरेंशिएशन किया कॉस का तो माइनस साइन थ्री एक्स, और फिर थ्री एक्स का मल्टीप्ली डिफरेंशिएशन करेंगे तो मल्टीप्लिकेशन में थ्री भी आ जाएगा, minus two cos three x. तो पी आई आपके सामने है, पी आई कितना आ गया, P one, sorry P one जो है आपका क्या आ गया, P one is equal to one upon, एक मिनट नेगेटिव आप चाहे तो कॉमन ले सकते हैं तो नेगेटिव ले लीजिए, minus one upon fifty two, ठीक है, और क्या आएगा थ्री साइन थ्री एक्स और plus two cos three x, ये आपका पी वन आ गया। अब देखिए जैसे पी वन आया आप वैसे ही पी टू फाइंड आउट करोगे, जैसे यहाँ पे मैंने क्या बताया क्वेश्चन बड़ा था, इसे पी वन पी वन आया तो पी टू भी आप वैसे ही फाइंड आउट करोगे, ठीक है, डी स्क्वायर के प्लेस पर माइनस ए स्क्वायर पुट करके, और ये वाला भी सीन आपका ऐसे ही होगा, ठीक है। लेकिन इसमें जो वन अपॉन एफ डी जो पी थ्री है उसमें जो वन का है, वन का कैसे आप निकालोगे पी आई ना, तो वन वाला थोड़ा मैं और समझा देता हूँ आपको। देखो देखिए पी थ्री में जो वन अपॉन आपका एफ डी ऑफ वन का पार्ट है वो मैं आपको एक बारी क्लियर कर देता हूँ। यहाँ पे एफ डी की वैल्यू मैं रख दे रहा हूँ, एफ डी कितना था, D square minus four D और प्लस वन, और आप वन के प्लेस पर क्या लिख सकते हो, वन के प्लेस पर आप ई पावर जीरो एक्स, मतलब इसको ई में कन्वर्ट कर सकते हो, ई में भी कन्वर्ट कर सकते हो, एक्स पावर जीरो भी कर सकते हो, ठीक है। तो एक्स पावर जीरो भी मैंने बताया नहीं है, एक्स पावर वाला जो है मैंने बताया नहीं है, वो लास्ट वीडियो में एक क्वेश्चन मैंने इसे गलती से ले लिया था, आगे का क्वेश्चन था वो, कोई बात नहीं है, उसे आप लीव करके अभी आगे वो आ जाएगा ऑटोमेटिक, आप उसे समझने लगोगे, ठीक है। तो यहाँ पर ई पावर जीरो एक्स, आपको पता है ई पावर अल्फा एक्स कैसे सॉल्व होता है, जहाँ जहाँ डी होता है वहाँ अल्फा नहीं ए, जहाँ जहाँ ए डी होता है वहाँ हम इसकी वैल्यू रख देते हैं, तो जीरो स्क्वायर हो गया, माइनस फोर इंटू जीरो हो गया, प्लस वन हो गया, और आपका ई पावर जीरो एक्स तो ई पावर जीरो एक्स रहता है। नीचे आपने वैल्यू रख दी, देखिए कहीं जीरो नहीं बन रहा है, सिंपल वन ही बन रहा है, तो one into e power zero x, तो सिंपल इसकी वैल्यू कितनी आ गई वन। तो ये पी थ्री वाले का एक पार्ट है, और उसमें पी थ्री वाले में कॉस टू एक्स भी था, तो उसे भी आप निकालोगे जैसे मैंने बताया वैसे, और सबको एक साथ लिख करके ऐड करके लिख दोगे। So that will be the final answer. और पी आई इसका काफ़ी बड़ा था क्योंकि इसमें काफ़ी सारे फंक्शंस थे, ठीक है। तो आप सबको ऐड कर देंगे, ये आपके मैं ऊपर छोड़ रहा हूँ, ज़रूर करिएगा। और अगर आपको नहीं समझ आया तो एक बार फिर से वीडियो को एकदम बिल्कुल संयम के साथ पीसफुली देखिएगा, आपको क्लियरली समझ में आएगा कि मैंने क्या बोला। और फिर भी नहीं समझ में आए तो आपके लिए मैंने टेलीग्राम चैनल क्यों बनाया है। अपने क्वेश्चन को आप डायरेक्टली क्वेश्चन की एक स्नैप, एक फ़ोटो लेकर के आप उस पर सेंड करिए कि सर यहाँ नहीं समझ में आया, वीडियो में यहाँ नहीं समझ में आया, तो नेक्स्ट वीडियो में सिर्फ उस स्पेशल पार्ट के लिए मैं आपको बता दूंगा, ठीक है। और मैं बार बार बोल रहा हूँ आप लोग परेशान मत हों, ठीक है। डाइन स्टैटिक्स डायनामिक्स मैं करवाऊँगा, पूरी यूट्यूब पे क्लास नहीं है लेकिन मैं हूँ कराने के लिए, मैं ज़रूर कराऊँगा, ठीक है।
आप लोग के प्यार और सपोर्ट की ज़रूरत है, सब्सक्रिप्शन की ज़रूरत है, आपके लाइक शेयर और कमेंट की ज़रूरत है। जितना हो सके उतना दबा के कमेंट कीजिए, शेयर करिए दोस्तों में, अपने फ्रेंड्स में, पूरे गोरखपुर में फैल जाना चाहिए जितना हो सके। एटलीस्ट आपके खुद के कॉलेज में अभी कई लोगों ने बताया मुझे, मुझे बड़ी खुशी हुई कि आप लोग ने मेरी बात को रखा और अपने कॉलेजेस का नाम बताया। ठीक है, I was very glad to hear that कि आप लोगों ने कमेंट भी किया कि सर हाँ मैं इस कॉलेज का हूँ, मैं इस कॉलेज का हूँ। यूनिवर्सिटी के कुछ लोग हैं, कुछ लोग D B N D D B N D C के भी हैं, जिनसे पर्सनल मुझे बात हुई है मेरी। तो अच्छा है, आप लोग सपोर्ट करते रहिए, जैसे आप सपोर्ट कर रहे हो वैसे करते रहिए, प्यार बांटते रहिए अपना हमारे ऊपर, बरसाते रहिए। चलिए पी आई का और नेक्स्ट जो पार्ट है, जो पॉलिनोमियल जो एक्स पावर एन टाइप होता है उसे पढ़ते हैं। ठीक है, देखिए अब केस थर्ड है जो पी आई का, अगर क्यू की वैल्यू एक्स पावर एन मतलब पॉलिनोमियल टाइप है और एन क्या होना चाहिए हमारा, बिलोंग करना चाहिए पॉजिटिव इंटीजर में। तो ऐसे केस में अगर कभी आपका पी आई फाइंड आउट आप कर रहे हो और पी आई में ये कुछ इस टाइप का बने, बाई चांस लाइक इस टाइप का डी माइनस ए ऐसा कुछ बन जाए और आपको एक्स पावर एन का डिफ्रेंशिएशन इंटीग्रेशन करना, वन अपॉन डी करेंगे तो इंटीग्रेशन होगा ना पी आई में। तो पी आई में ऐसा कुछ फाइंड आउट करने के लिए आपको डी की सबसे छोटी पावर, मैं ये सिर्फ एक ये सिर्फ एक एग्जांपल की तरह ले रहा हूँ मैं, हो सकता है डी पावर टू भी हो, डी भी हो, तो डी की जो सबसे छोटी पावर है उससे आपको डी की सबसे छोटी पावर मतलब जहाँ पे डी नहीं होगा वहाँ पे डी की पावर जीरो होगी, तो आपको वो कॉमन लेनी है। तो यहाँ पे कॉमन आप क्या लोगे, यहाँ पे तो डी कहाँ पे नहीं है, ए के पास डी नहीं है, तो आप क्या करोगे, सिंपल देखिए आपने कॉमन लिया ऐसा जिससे कि वो वाला पार्ट कॉमन लेने के बाद वो पॉजिटिव हो जाए। तो आप जैसे ही कॉमन लोगे तो बचेगा क्या नीचे की तरफ, बचेगा one minus D upon A, ठीक, एक्स पावर एन। वैसे यही क्वेश्चन जो हम लोगों ने पिछले वीडियो में लास्ट क्वेश्चन था वो मैं बताया ना गलती से वहाँ पे आ गया था, बट वो था क्वेश्चन आगे का। तो अब वो क्वेश्चन देखिए सामने यहाँ पे आ गया। जब भी पॉलिनोमियल मिलेगा हमें, पॉलिनोमियल मिलेगा, पॉलिनोमियल समझते हैं ना सभी लोग, हिंदी मीडियम वाले हमारे बच्चे बहुपद समझते होंगे, तो पॉलिनोमियल वही है। तो इसे करने के बाद क्या करते हैं, देखिए यहाँ पर अगर आप ध्यान से देखें तो इसकी पावर कितनी है, one, one minus D by A whole power one है। अब इसे मैं लिखूंगा न्यूमरेटर में ले जा करके, न्यूमरेटर मतलब माइनस वन अपॉन ए तो ठीक ही था, मैं इसे लिखूंगा one minus D upon A whole power minus one x power n. अब जो आपका यहाँ पर इस ब्रैकेट के अंदर ये क्या बन रहा है, बाइनोमियल थ्योरम बन रही है, ठीक है। इसका एक्सपेंशन कर लेंगे, और एक्सपेंशन पता है कहाँ तक करते हैं, जितनी इसकी पावर होती है ना, जितनी इसकी पावर होती है उतने ही बार उतने ही बार तक इसको एक्सपेंड करेंगे। आपको पता है बाइनोमियल थ्योरम कैसे ओपन होती है है ना। एन सी जीरो फर्स्ट की पावर टोटल, सेकंड की power zero plus N C one first की पावर डिफरेंस, सेकंड की पावर अप जो हमारा नीचे का वन आता है फिर टू आता है, जैसे आप लोगों ने पढ़ा होगा वैसे भी बता दूंगा कि क्या कैसे इसे ओपन किया जाता है और सिर्फ कहाँ तक ही इसे ओपन करना है, जितनी इसकी पावर हमारी एन, जितनी पावर हो उतनी। अभी एक एग्जांपल लेते हैं तो क्लियर हो जाएगा, फिर इसे सॉल्व कर लेते हैं इसे। चलिए देखते हैं, एग्जाम्पल लेता हूँ तो आपको क्लियर हो जाएगा कि कैसे करना है, ठीक है। एक क्वेश्चन देखते हैं। देखिए स्टूडेंट्स बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है। अब देखिए वही पॉलिनोमियल आ गया अपना, पावर कितनी थ्री, तो हमें वही काम करना है। देखिए P I, we are gonna find P I one upon D D power two minus two D plus one of what, हम लोग क्या फाइंड आउट करना है, किसका पी आई फाइंड आउट करना है, एक्स पावर थ्री, ठीक है। चलिए सॉल्व, मैंने क्या बोला था, सबसे छोटी डी की पावर जहाँ भी होगी, तो यहाँ पे सबसे छोटी डी की पावर तो भैया कुछ है ही नहीं यहाँ पे, D square plus two D minus two D, यहाँ पे सबसे छोटी पावर यानी डी पावर जीरो यहीं पे है वन के पास, तो इसमें कुछ कॉमन लेना है ही नहीं। आपको मन हो तो वन कॉमन ले लीजिए, मैं वन कॉमन लिख दे रहा हूँ भाई, लाइक वन अपॉन मैंने वन कॉमन लिया, ठीक है। बट यहाँ पे पॉजिटिव है तो कोई दिक्कत नहीं है, अगर यहाँ पे नेगेटिव होता तो हमें नेगेटिव कॉमन ले लेना था, ठीक है, कोई बात नहीं, कॉमन नहीं लेना है तो मैंने वन ही ऐसे बाहर लिख दिया। तो आप लिखोगे फिर कैसे इसे, आप इसे ऐसे लिखोगे one plus D square minus two D upon one, ऐसे सिंपली मैंने वन जानबूझकर लिख दिया, कोई ज़रूरत नहीं है इसकी वजह से। और पावर ये कितनी है इसकी वन, एक्स पावर थ्री। अब इसे जब आप ऊपर लिखोगे तो कैसे लिखोगे, देखिए आप इसे ऐसे लिखोगे one plus D square plus two D, और इसको भी मैं ब्रैकेट में कर दे रहा हूँ और एक बड़ा ब्रैकेट लगा रहा हूँ, पावर में माइनस वन लिख दे रहा हूँ, क्योंकि डिनोमिनेटर था, मैं डिनोमिनेटर से न्यूमरेटर में लेके आया इसे। अब देखिए यहाँ पर मैंने आपको बाइनोमियल थ्योरम बताई कैसे ओपन करते हैं। वन एक तरीके से आप एक्स समझ सकते हो। देखिए इलस्ट्रेट करने की मेरी पूरी कोशिश रहती है कि आपको पूरा समझ में आए। ये हो गया आपका वन प्लस, इसको मैं पूरा एक्स समझ के चल रहा हूँ, D square plus two D को एक्स समझ के चल रहा हूँ। तो इसका जो एक्सपेंशन होता है वो ये होता है one plus x whole power n को आप ऐसे करते हो one plus n x plus n n minus one x square upon factorial two. ये बाइनोमियल थ्योरम का एक सेकेंड फॉर्मूला है जो उसी से मिलकर बना होता है, ठीक है। देखिए मैंने फॉर्मूला लिख रखा है बाइनोमियल का, x plus a whole power n, n C zero first की power n second power zero plus n C one x power n minus one a power one. तो मतलब जैसे जैसे एक्स पावर कम होती है वैसे वैसे ए पावर बढ़ती है, ठीक है। तो अब इससे रिलेटेड अगर मैं एक्स की प्लेस पर वन रख दूँ और ए के प्लेस पर एक्स रख दूँ तो ये फॉर्मूला कैसे कन्वर्ट होता है मैं ये भी आपको दिखा देता हूँ, उसके बाद इसका एक्सपेंशन करता हूँ। देखिए देखिए स्टूडेंट्स, आप डायरेक्टली इसे लर्न भी कर लो, one plus n x plus n n minus one x square upon factorial two plus ऐसे ही n n minus one n minus two X cube upon factorial three plus dot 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 dot. तो ऐसे ही मैं जो लेफ़्ट पेज में मैंने अभी बताया आपको, ऐसे ही मैं इसको एक्सपेंड करने जा रहा हूँ। वन प्लस दिस पावर, ये one plus D square plus two D whole power minus one है, इसको भी बिल्कुल वैसे one plus x type behave करूँगा और एन यहाँ पर माइनस वन है, ठीक है। चलिए देखते हैं। देखिए यहाँ पे वन प्लस ब्रैकेट के अंदर ही रहेगा, वन प्लस एन एक्स मतलब minus one into D square plus two D, ठीक है, plus N N minus one यानी minus one minus one minus one, ठीक है। एन भाई यहाँ पर माइनस वन है ना, एन की वैल्यू माइनस वन है तो उसमें भी माइनस वन मुझे माइनस करना है। और x square that is D square plus two D whole square by two factorial, ठीक है, क्लियर है। अच्छा देखिए क्वेश्चन में हल्का सा मैं चेंजमेंट कर रहा हूँ आपके सामने। देखिए यहाँ एक्स पावर थ्री ले लेना मैंने, इस इन सब जगह मैं एक्स पावर टू कर दे रहा हूँ। मैं बताऊँगा क्यों ऐसा कर रहा हूँ। जितनी पावर एक्स की होगी आपको उतनी ही पावर तक ओपन करना पड़ेगा, और जितनी पावर ज़्यादा होगी उतनी ज़्यादा पावर आपको अप्लाई करनी पड़ेगी। तो जैसे अगर मैंने यहाँ पे पावर टू तक ओपन किया इसे, है ना, अगर पावर थ्री है तो मुझे पावर थ्री तक ओपन करना पड़ेगा और फिर क्यूब आपको ओपन करना पड़ेगा। तो ये क्वेश्चन बहुत ही लेंदी हो जाएगा। तो मैं एक्स की पावर को थोड़ा सा कम कर दे रहा हूँ आपकी सहूलियत के लिए, आपको समझा पाऊँ मैं इसलिए। देखिए मैं यहाँ हर जगह थ्री की जगह टू कर देता हूँ, ठीक है, पावर टू मैंने कर दिया। चलिए देखते हैं, अब यहाँ पे भी पावर टू ही कर देता हूँ। देखिए एक सेकेंड, ये पावर आपका यहाँ पे भी क्या है, टू है, ठीक। चलिए देखते हैं, ये टू हो गया। अच्छा अभी सॉल्व जब जैसे करेंगे तो पावर टू, इसके बाद आपको ओपन करने की ज़रूरत नहीं। क्यों? क्योंकि पावर टू तक ये ऑटोमेटिक डिफरेंशिएट होगा, उसके बाद पावर थ्री यानी तीन बार डिफरेंशिएट आप करोगे तो ऑटोमेटिक सारे के सारे टर्म जीरो हो जाएंगे, ठीक है। देखिए स्टूडेंट्स अब थोड़ा सा ये डी की पावर्स को हम सॉल्व करते हैं। देखिए पावर जहाँ पे थ्री आएगी, देखिए अगर यहाँ पे जब आप पावर इसका टू कर रहे होंगे तो डी पावर टू की पावर टू जब आप करोगे तो डी पावर फोर हो जाएगा, तो डी पावर फोर का आप एक्स पावर टू का डिफरेंशिएशन करोगे तो ऑटोमेटिक जीरो हो जाएगा। मतलब यहाँ पे आपको डी पावर फोर को कंसीडर करने की जरूरत ही नहीं है, लिखने की ज़रूरत ही नहीं है, मत लिखिएगा इसको, ठीक है। तो और भी क्या, इसकी पावर टू करेंगे आप तो फोर डी स्क्वायर आ जाएगा, तो वो तो चलेगा। और जब टू ए बी वाला टर्म करेंगे तो भी टू ए बी वाले टर्म में डी पावर टू और डी पावर वन, तो भी वो भी डी पावर थ्री हो जाएगा, वो भी जीरो कर देगा, तो उसे भी लिखने की ज़रूरत नहीं है। तो, तो जो पावर टू से कम, सॉरी पावर टू या पावर टू से कम आएंगे सिर्फ उनको लिखने की ज़रूरत है, बाकी को लिखने की ज़रूरत नहीं है। तो देखिए हमें क्या क्या लिखना है, ये वन तो लिखा गया, ठीक है। अब आप इसमें मल्टीप्लाई करोगे minus D square minus two D, और यहाँ पर माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, यहाँ पर प्लस का टू आ जाएगा, ठीक है। और ठीक है अपॉन में टू फैक्टोरियल को मैं टू लिख देता हूँ। और यहाँ पे जब आप होल स्क्वायर ओपन करोगे तो सिर्फ एक जगह का मैं स्क्वायर लिख रहा हूँ, फोर डी स्क्वायर, बाकी सब हटा दे रहा हूँ, ठीक है।
ठीक है। तो इससे ज़्यादा तो यहाँ पे ज़्यादा ही वाली पावर आएगी, तो उसको लिखने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है, क्योंकि उन सब केसेस में ये सब जीरो हो जाएंगे। या अभी प्लस डॉट डॉट लगा सकते हो आप, उसके बाद एक्स पावर टू मैंने लिख दिया, यहाँ टू से टू कैंसिल हो गया, फोर डी स्क्वायर आ गया। अब देखिए फोर डी स्क्वायर और यहाँ माइनस डी स्क्वायर को सॉल्व करके आप लिख सकते हो। देखिए नेक्स्ट पेज पे लिखता हूँ, देखिए वन हो गया, माइनस डी स्क्वायर और प्लस फोर डी स्क्वायर, तो इसे थ्री डी स्क्वायर लिख दूँ, प्लस थ्री डी स्क्वायर और क्या है, देखिए माइनस टू डी और प्लस डॉट डॉट कर दूंगा, minus two D plus dot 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 और ये एक्स पावर टू। अभी इस एक्स पावर टू को मैं अंदर लेके आ रहा हूँ, अंदर लेके आप आएंगे तो यहाँ पे एक्स पावर टू तो एक्स पावर टू हो ही जाएगा, plus three D power two of x square minus two D x square, और बाकी के जितने भी टर्म्स होंगे ना उनमें डी की पावर ज़्यादा ही होगी, मतलब दो से तो ज़्यादा ही होगी, और दो से जब ज़्यादा होगी तो आप सीधी सी बात सोचिए, दो बार डिफ्रेंशिएशन से ज़्यादा आप डिफ्रेंशिएशन करते हो, तीन बार करते हो, अगर पावर टू ही है तो वह ज़ीरो कर देता, तो मैंने सारे सारे टर्म्स आगे के ज़ीरो ही आ जाएंगे। तो अब ये देखिए एक्स स्क्वायर, आप इसको दो बार डिफ्रेंशिएशन करोगे पता है क्या आएगा, एक पहली बारी में तो टू बाहर आ जाएगा तो थ्री टू ज़ा सिक्स हो जाएगा, और लास्ट बारी में एक्स हट जाएगा, ठीक है। और यहाँ पे देखिए ज़रा, यहाँ पे एक बार डिफ्रेंशिएशन करेंगे तो फोर टू टू ज़ा फोर और एक एक्स आ जाएगा, तो कुल मिला के क्या आ जाएगा, x square minus four x plus six, ये आपका पी आई आ गया। बात समझ में कि पॉलिनोमियल के केस में पी आई कैसे फाइंड आउट करते हैं, एकदम क्लियर है। इसको बॉक्स में कर देता हूँ। चलिए इसके बाद नेक्स्ट केस पर केस पढ़ते हैं, केस नंबर फोर जो पी आई का है। पी आई काफ़ी बड़ा है, सी एफ तो सिंपल था, एक ही एक्सरसाइज थी, बट पी आई में ज़्यादा एक्सरसाइज है, ठीक है। चलिए देखते हैं। देखिए ज़रा, अब अगर क्यू की value e power a x के साथ साथ कोई एक फंक्शन v है मल्टीप्लाइड है, where v is the function of x, v is a function of x, तो v बहुत कुछ हो सकता है, v एक पॉलिनोमियल हो सकता है, v खुद अगेन एक e की पावर में हो सकता है, v एक आपका साइन ए एक्स या कॉस ए एक्स भी हो सकता है। तो जब ई पावर ए एक्स के साथ कोई फंक्शन मल्टीप्लिकेशन में आएगा तो आप इसे कैसे डील करोगे, ये यहाँ पे सीखना है। तो देखिए बड़ी ही सिंपल सी बात है, जब आप ऐसे केस में पी आई फाइंड आउट कर रहे होते हो, ठीक है, तो आपका पहले operate e power a x होता है। लेट से वो वन अपॉन एफ डी है, ठीक है, e power a v sorry a x है इंटू में वी है। तो आपको पता है यहाँ पे क्या करना होता है, बड़ा ही सिंपल है, ई की पावर में जो कुछ भी होगा उसे डी के साथ ऐड करके आप आगे बढ़ा दोगे, जो कुछ भी होगा, और ई की पावर ए एक्स जो आपका बाहर आ जाएगा, और फिर v पे आप अप्लाई कर दोगे। अब ये v कुछ भी हो सकता है, v जो कुछ भी होगा, v अगर e की पावर ए एक्स होगा तो भी अप्लाई हो जाएगा, साइन ए एक्स या कॉस ए एक्स होगा तो भी अप्लाई हो जाएगा, ठीक है, और भी जो फंक्शन बनेगा या पॉलिनोमियल फंक्शन बनेगा तो वो भी अप्लाई हो जाएगा। तो इन तीनों में से कोई भी होगा तो अप्लाई हो जाएगा। तो चलिए इस पर भी बेस्ड एक क्वेश्चन देखते हैं।
एक चीज़ और देख लीजिए, यहाँ पे वी क्या क्या हो सकता है, वी सेल्फ ई पावर में हो सकता है, like e power b x हो गया या कुछ भी अल्फा एक्स हो गया। वी आपका और क्या हो सकता है, साइन ए एक्स भी हो सकता है, या फिर वी आपका कॉज ए एक्स भी हो सकता है, और वी आपका और क्या हो सकता है, एक्स पावर एन में भी हो सकता है। ये चीज़ मैंने बताना सही समझा, देख लीजिएगा, क्योंकि यही तीनों में से कोई ना कोई बनता है वी की वैल्यू, ठीक है। तो चलिए अब एग्जाम्पल देखें तो और अच्छे से क्लियर होगा। देखिए स्टूडेंट्स, यहाँ पे भी आ गए, यहाँ पे भी आपको पी आई फाइंड आउट करना है। तो चलिए पी आई फाइंड आउट करते हैं। यहाँ पे ई पावर एक्स के अलावा देखिए क्या है, ई पावर एक्स के अलावा ये आपका वी है, मैंने बताया ना वी कॉज एक्स भी हो सकता है, तो ये वही है। देखिए one upon f of d आपने लिखा, ठीक है, into e power x, e power x मतलब यहाँ पे ए की वैल्यू वन है, इंटू कॉज ए एक्स, यहाँ पे भी ए की वैल्यू वन ही है। सो ठीक है, वैल्यू पुट करते हैं। देखिए one upon d two minus two d plus four, और ये आपका हो गया into e power, e power मैं वन एक्स लिख देता हूँ आपकी सहूलियत के लिए, और इसे भी कॉज वन एक्स ही लिख देता हूँ आपकी सहूलियत के लिए। तो अब ई पावर ए एक्स जो होता है, अभी जस्ट जो पॉइंट बताया कि ई की पावर जो भी होगी वो उसे आगे आ, में ऐड करके डी के साथ आगे बढ़ जाएगा। तो मैंने क्या किया, ई पावर वन एक्स को मैंने यानी ई पावर एक्स को पीछे कर दिया, और जहाँ जहाँ डी था वहाँ वहाँ क्या कर दिया, सो होगा क्या, जहाँ जहाँ डी है वहाँ पर वन ऐड करके मैं स्क्वायर कर दूँ, मतलब यहाँ पे जो स्क्वायर था तो स्क्वायर लग गया, माइनस टू टाइम्स डी यहाँ पे भी है तो डी में एक ऐड कर दीजिए, और minus four sorry plus four तो है ही, ठीक ना। और उसके बाद मुझे यही चीज़ कॉस वन एक्स पे अप्लाई करना है, ठीक। तो इसे नीचे सॉल्व कर लेंगे पहले जो भी आया है ये, चलिए सॉल्व करते हैं। देखिए अब यहाँ पे होल स्क्वायर ओपन करके मैं नेक्स्ट पेज पे लिखता हूँ। देखिए so it was d plus one whole square, तो होगा क्या, d square plus one square यानी वन प्लस टू डी, और क्या होगा भाई, देखिए minus two d minus two, ठीक है, माइनस टू डी और minus two plus four, I think it was plus four, no देख लेते हैं, minus two d minus two plus four, minus two d minus two plus four, ठीक है। और क्या है फंक्शन हमारा कॉस वन एक्स है, ठीक। सो हो गया इंटू में कॉस वन एक्स और सिंपली एक्स, ठीक है। अब इसे सॉल्व करता हूँ थोड़ा सा। अब जैसे इसे सॉल्व करोगे, देखिए टू डी से टू डी कैंसिल हो रहा है, है ना, तो बचेगा कितना, डी स्क्वायर और four minus two is plus two और वन थ्री, तो डी स्क्वायर प्लस थ्री। अब आपको पता है कॉस ए एक्स कैसे सॉल्व होता है, cos a x d square के प्लेस पर माइनस ए स्क्वायर पुट करते हैं। तो यहाँ पे डी स्क्वायर क्या है भाई, डी स्क्वायर की वैल्यू क्या आप पुट करोगे, यहाँ पे डी स्क्वायर की वैल्यू आपकी minus a square, that means minus one square है, दैट इज माइनस वन आपको यहाँ पे पुट करना है, ठीक है। ये मैं बगल बगल में लिख देता हूँ आपकी हेल्प के लिए, ठीक है। अच्छा देखिए हो सकता है, और एक चीज़ ये सुनिए, इसी को ही आप एमसीक्यू में ले सकते हो कि आ, किसी किसी क्वेश्चन में डी स्क्वायर के प्लेस में क्या पुट करना है, एमसीक्यू बन सकता है इसका, ठीक है।
तो एमसीक्यू जो बन सकता है वो आगे बन रहे हैं धीरे धीरे, कुछ कुछ मैं एमसीक्यू बना रहा हूँ। तो वो जैसे ही चैप्टर्स आपके ऑलमोस्ट ख़त्म हो जाएंगे, आप मिड टर्म दे लोगे, या यूँ बोलो कि जब हम लोग पास टाइमिंग रहेगा मिड टर्म के जस्ट बाद का, तो उस समय सिर्फ हम लोग एमसीक्यू पे बात करेंगे, शॉर्ट ट्रिक्स पे बात करेंगे। अगर शॉर्ट ट्रिक आपको नहीं समझ में आती तो आप प्रीवियस ईयर के अगर आपने नहीं पढ़े हैं तो आप एक बार जाके देखिएगा, बहुत ही ज़बरदस्त ट्रिक्स मैंने उसमें डाल रखी हैं, ठीक है, जिसमें सिर्फ क्वेश्चंस को देख कर ही आप आंसर बता सकते हो। मतलब ऐसी शॉर्ट ट्रिक्स मैंने बनाई है उसके लिए, यूँ कह सक-, कह सकते हैं आप। यूट्यूब पे आप शायद, शायद ही आपको मिले वैसी शॉर्ट ट्रिक्स, ठीक है। तो आप एक बार इसको देख सकते हैं, लास्ट सेमेस्टर का जो मैं DDU का पेपर सॉल्व कराया है, ठीक है, उसे देख लीजिएगा, आप समझ जाएंगे आप। तो यहाँ पे डी स्क्वायर के प्लेस पर माइनस ए स्क्वायर जैसे आप पुट करोगे तो minus one square plus three into cos one x. बच्चों थोड़ा बैकग्राउंड नॉइस आती है तो प्लीज़ उसे आप इग्नोर करें। अभी थोड़ा सा टाइम नहीं मिल पाता कि मैं इसे एडिट करूं, टाइम नहीं मिल पाता, सारा काम मैं ही खुद ही करता हूँ, मैं एडिट भी करता हूँ, कंटेंट भी क्रिएट करता हूँ, आपके एमसीक्यू भी क्रिएट करता हूँ, उन्हें मैनेज भी करता हूँ, ठीक है। आप लोग के लिए जितना हो सकता है बेटर कंटेंट सोच करके मैं बनाने की भी कोशिश करता हूँ, तो इसलिए थोड़ा टाइम नहीं मिल पाता है। लेकिन आप तक अगर मेरी आवाज़ पहुँच रही हो तो मैं सिर्फ आपसे ये गुजारिश करूँगा कि आप सिर्फ मेरी आवाज़ सुने वीडियो में, बाकी सब इग्नोर करते हैं, ठीक है। ठीक, मे भी आप हेल्प करोगे, मेरी बात सुनोगे, ठीक है। ठीक है, अब इसे सॉल्व कर लोगे आप तो सिंपल आंसर क्या आने वाला है, देखिए ई पावर एक्स तो ठीक है। सो देखिए अब आंसर डायरेक्टली मैं लिख रहा हूँ, e power x into cos x whole upon, अब इसे सॉल्व करोगे three minus one is two, so this is your P I, यही हमारा पी आई है इस क्वेश्चन के लिए, ठीक है। सो देखिए आंसर आपका बॉक्स में मैंने कर दिया। सो ये आपका आंसर है। देखिए ये चैप्टर मैं बार बार बोल रहा हूँ कि ये it is just like twenty five percent of your whole book. ये अकेले अकेले ये ट्वेंटी फाइव परसेंट का खुद का चैप्टर है, बाकी के दो तीन चार चैप्टर है, बाकी वो सिमट जाएंगे शॉर्ट में। अभी भी इसके बाद इसमें तीन, तीन पॉइंट लगभग बचे हुए हैं, तो अगर मैं एक लंबी वीडियो बनाऊं लगभग एक घंटे से डेढ़ घंटे की, तब जाकर ये कवर हो पाएगा, ठीक है। तो इसका मतलब ये है कि इसके बस ये ख़त्म पे है, ऑलमोस्ट ख़त्म पे है। तो एक वीडियो में भी एक वीडियो थोड़ी बड़ी अगर बनाऊँ तो आ जाएगा, या फिर दो छोटी वीडियो बना सकता हूँ, तो ये चैप्टर ख़त्म हो जाएगा। अच्छा, तो करना क्या है, और उसके जस्ट बाद देखिए मैं पैरेलली चला रहा हूँ इसको और मैकेनिक्स को। मैकेनिक्स में एक चैप्टर ख़त्म हो चुका है, ठीक है, एक दो परसेंट बचा हुआ है, तो वो मैं एमसीक्यू जब बताऊँगा ना तो वो साथ में हो जाएगा, ठीक है। तो उसमें एक चैप्टर और पढ़ाना, स्टैटिक्स में मैंने एक चैप्टर पढ़ाया। देखिए Differential equation में अभी ये जो चैप्टर चल रहा है नो डाउट ये ख़त्म ही होगा, कल ख़त्म हो जाएगा, ठीक है। फर्स्ट चैप्टर का कल एंड कर दूंगा मैं, ठीक। और आपका मैकेनिक्स के जो दो पार्ट है, मैकेनिक्स में भाई दो पार्ट एक तरीके से ये समझिए, मैकेनिक्स एक अकेले दो बुक्स के बराबर है, जिसे आप स्टैटिक्स अलग कह सकते हो। इन्होंने कहने को दो बुक्स रखी है, लेकिन है ये तीन बुक्स के बराबर, ठीक है। स्टैटिक्स में मैंने एक चैप्टर ख़त्म किया है, वन चैप्टर। अब मैं कल जब भी स्टार्ट करूँगा मैकेनिक्स, उसमें डायनेमिक्स का एक चैप्टर स्टार्ट करूँगा और उसे ख़त्म करूँगा। जैसे क्योंकि जहाँ तक मुझे सुनने को मिला है, जो मेरे इंटरनल जो जैक्स हैं उनसे ये पता चला है कि आपका जो पेपर बनेगा ना, जो मिड टर्म का, उसमें एक क्वेश्चन अगर स्टैटिक्स का है तो एक डायनामिक्स का होगा ज़रूर। ऐसा नहीं है कि स्टैटिक्स शुरुआत में सारे चैप्टर जो स्टैटिक्स ही दे देंगे, डायनामिक्स से कुछ नहीं देंगे। तो आप ध्यान रखिए कि आपको स्टैटिक्स के साथ साथ एक डायनामिक्स का चैप्टर भी पढ़ने को मिलने वाला है। स्टैटिक्स का एक चैप्टर होगा, डायनामिक्स मिलेगा। तो ऐसे पैरेलली चलता रहेगा, एक चैप्टर इसमें से, फिर एक चैप्टर इसमें से, फिर एक चैप्टर इसमें, फिर इसमें दूसरा चैप्टर, इसमें दूसरा चैप्टर, इसमें दूसरा चैप्टर, ऐसे चलेगा, ठीक है। ऐसे आराम से सिमिलरली हम लोग धीरे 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 कवर करते रहेंगे और तब तक बहुत कुछ कवर हो जाएगा, ठीक है। आपको मिड टर्म में सिर्फ तीन क्वेश्चन करने हैं आउट ऑफ सिक्स, और आपको पता है कि वो तो फुल सिलेबस पढ़ना पड़ता है, उसके लिए लॉन्ग आंसर पढ़ना पड़ता है, तो मैं लॉन्ग भी बता रहा हूँ इसीलिए, ठीक है ना। तो तीन तो आपको मिल ही जाने मेरे ख्याल से, ठीक है, मिलेंगे, मिलना चाहिए मेरे ख्याल, जहाँ तक मैं सोच के चल रहा हूँ मुझे लगता है कि आप लोग करके आओगे और वो नोट्स में से ही होगा, ठीक है। तो अभी के लिए आप लोग पेशेंस रख के जितना हो सके रिवीजन रखिए और पढ़ते रहिए। आज की वीडियो में इतना ही रखते हैं। नेक्स्ट वीडियो में एक आपकी डिफरेंशियल की एक और, एक और वीडियो मिलेगी, और कल ही कल ही मैं मैकेनिक्स स्टार्ट कर दूंगा, मतलब मैकेनिक्स का सेकंड चैप्टर, या यूँ कह सकते हैं कि डायनेमिक्स का पहला चैप्टर, ठीक है। कल ही आ, कोशिश करूँगा कल ही हो जाए, ठीक है। तो कल मिलेगी आपको वीडियो, कल वीडियो थोड़ा जल्दी भी मिल सकती है, सुबह दोपहर में ही मिल जाएगी, ठीक है ना। तब तक के लिए वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, और अगर लगता है कमेंट करने का तो कमेंट भी करिएगा। बाकी जितने दोस्तों के दोस्तों को आप शेयर कर सकते हो, मेरे लास्ट सेमेस्टर के वीडियोस भी आपके जो जूनियर्स हैं उन्हें सेंड कर सकते हो, तो प्लीज़ सेंड कर दीजिएगा। तब तक के लिए बने रहिए अपने अपने खुद के चैनल MathVath पर। Thank you.